What's up everybody, मेरा नाम है Mystery और आप देख रहे हैं Floating Fool तो House of Dragon series का episode 6 आ चुका है और इसमें हमें काफी intense moment देखने को मिले 10 साल के time jump के एक बाद अब हमें Rhenera और Elysand के रोल में नई actresses Emma Darcy और Olivia Cook देखने को मिली इस episode में हमें Rhenera और Elysand के बीच Iron Throne के next year को लेकर तकरार भी देखने को मिली और Demon और Lena Velarian के relation के बारे में भी बताया गया तो इस वीडियो में मैं House of Dragon के 6th episode को explain करूँगा तो वीडियो को end तक जरूर देखना और मैंने इस series के पिछले सभी episodes को explain किया है और उनकी playlist भी बनाई है तो उसे भी एक बार जरूर चेक कर लेना और हाँ अगर channel पे ने हो तो please subscribe करो and be a part of this journey सो भीना किसी देरी के Here it goes तो पिछले episode की बहतरीन ending के बाद ये नया episode 10 साल के time jump के बाद शुरू होता है जहां हम opening short में रेनेरा को देखते हैं जिसे अब Emma Darcy play करेंगी तो हमें इस short में दिखाया जाता है कि रेनेरा की delivery हो रही है और हमें उसे baby को push out करते हुए दिखाया जाता है जिसके बाद हम एक healthy child को देखते हैं जो की एक boy होता है तब ही वहाँ Queen Elysand का एक message आता है कि वो रेनेरा की baby को देखना चाती है हम लेनोर विलारियन को भी देखते हैं जिसके साथ पिछले episode में रेनेरा की शादी हुई थी और इस character को भी इस episode में recast किया गया है तो वो रेनेरा को वहाँ जाने से मना कर रहा होता है क्योंकि रेनेरा ने अभी जस्ट एक बच्चे को जनम दिया है और वो चलने की हालत में नहीं है पर रेनेरा उसकी बात नहीं मानती और अपने newborn baby को लेकर लेनोर के साथ एलिशेंट से मिलने चली जाती है हमें इस one short scene में रेनेरा की तकलीफ को दिखाया जाता है कि वो कितने pain में है और काफी struggle के बाद वो एलिशेंट के पास पहुँचती है जहां हम Viseries को भी देखते हैं जो काफी कमजोर हो चुका है विजेरियस और एलिशेंट पहली वार रेनेरा के बच्चे से मिलते हैं जहां एलिशेंट बच्चे को लेनोर के हाथों में थमाते हुए कहती है कि ट्राइ करते रहो क्या पता अगली बार तुमारा बच्चा तुमारी तरह दिखे हमें पिछले एपिसोड में दिखाया गया था कि लेनोर होमो सेक्शूल है और इस एपिसोड में हमें रेनेरा के तीन बच्चे दिखाई देते हैं इसे साब पता चलता है कि इन बच्चों का फादर कोई और है ते हम इस एपिसोड में Targaryen family के कई बच्चों को देखते हैं जिनमें से एलिशेंट के चार बच्चे होते हैं जो एगोन दा सेकेंड हेलेन, एमंड एंड डेरियन होते हैं हम इन सब के hairs से पता लगा सकते हैं कि यह सब true blood of Targaryens है क्योंकि Targaryens के hair sort of silver colors के होते हैं और दूसरी तरफ Rhenera के kids जो Giseris, Lucaris और Joffrey हैं उन सब के hair dark blackish type के होते हैं जिसके reason को आगे एपिसोड में clear कर दिया जाता है कि Harwin Strong जो की Hand of the King, Leonel Strong के बेटे हैं वो ही Rhenera के बच्चों के फादर हैं क्योंकि Rhenera और Harwin Strong पिछले 10 सालों से एक relationship में है हम इस एपिसोड में Sir Christian Cole को भी देखते हैं जिनके behavior में काफी change आ चुका है क्योंकि Rhenera से प्यार में खता खाने के बाद अब वो काफी arrogant तरीके से बात करते हैं एक जगा तो वो Elysand के सामने Rhenera को गाली भी दे देते हैं तो खैर इस एपिसोड में वो Rhenera और Elysand के kids को training भी दे रहे होते हैं जहां वो Rhenera के बेटे से काफी बुरे तरीके से पेश आते हैं जिसके दोरान उसके real father Harwin Strong और Sir Christian Cole में fight हो जाती है फिर Harwin Strong को उनकी position से हटा दिया जाता है और हम उनके पिता को उससे बात करते हुए देखते हैं जिने Rhenera और Harwin के रिष्टों के बारे में सब कुछ पता होता है वो विजेरियस से जाकर कहते हैं कि वो अपने बेटे की बचसलूकी के कारण Hand of the King की position से resign करना चाते हैं पर विजेरियस इसे नकारते हुए कहते हैं कि वो ऐसा नहीं कर सकते तो Lord Lionel Strong केहते हैं कि वो अपने बेटे को वहां से ले जा आना चाहते हैं ताक्कि वो अपने house Halo पर बापिस जाके वहां की जिम्मेदारियों को समझ सके वो इस episode में 2 को भी देखते हैं जो भी काफी बड़ा हो गया है वो काफी ना समझी बाले काम कर रहा है वो अपने भाई एमन से भी काफी बुरा बरताओ करता है एलिशेंट उसे बताती है कि वो आयन थ्रोन का वारिस है तो उसे अपनी जिम्मेदारियों को समझना होगा दूसरी तरफ हम डेमन को भी देखत चुका है और उसकी दो बेटियां भी है लेना वेलारियन अभी प्रेगनेंट है विद थर्ड चाइल्ड हम देखते हैं कि प्रिंस ओफ पैंटोस डेमन को ओफर देते हैं कि वो पैंटोस में आकर रह सकते हैं और उन्हें काफी धंदोलत भी दी जाएगी इन एक्सचेंज हमें इस सीन में पता चलता है कि ट्रायार की ग्रूप अब डॉर्न से समझोता करके काफी स्ट्रेंथ में आ चुका है तो उनका सामना करने के लिए प्रिंस ओपैंटोस डेमन को ये ओफर पेश करते हैं पर लेना इस ओफर से काफी नराज होती है और डेमन से अपनी होती है कि ना तो वो वच सकती है और ना ही उसकी ओलाद जिसके बाद हम लेना को उसकी दर्दनाक हालत में अपने ड्रैगन के पास जाते हुए देखते हैं वो ड्रैगन के सामने ड्राकारिस बोलती है और ड्रैगन अपनी आग से लेना को वहीं जला देता है अम इस एपिस से कर देनी चाहिए जिससे टारगेरियंस फैमिली के बॉंड को काफी स्ट्रेंथ मिलेगी एलिशेंट इस बात को इगनोर करते हुए कहते है कि वो इसके बारे में सोचेगी स्मोल काउंसिल की मीटिंग के बाद हम एलिशेंट को बापी समने कौर्टर्स में आते हुए देखते हैं जहां वो लोड लैरिस जो की लाइनर स्ट्रोक का एक और बेटा है उसके साथ डिनर करते हुए देखते हैं पर अगले ही शोड में हमें एक प्रिजनर की टंग को बहरेमी से काड़ते हुए दिखाये जाता है। आगे हम अगली सुबह हार्बिन स्ट्रोंग को रेनेरा और किट्स को गुडबाई कहते हुए देखते हैं। जहां वो रेनेरा से कहता है कि वो उनसे दुबारा जरूर मिलेगा। रेनेरा भी बच्चों को कहती है कि वो लैटर्स लिखेंगे और हार्बिन को भेजेंगे। पर हम इसी सीन में देखते हैं कि जेस रेनेरा से पूछता है क्या हार्बिन उसके पिता है या नहीं। क्या वो एक बास्टर्ड है पर रनेरा उसे कहती है कि वो और उसके भाई टारगेरियन्स ही है इसके बाद हम लेनोर को अपने न्यू लवर के साथ याड में ट्रेनिंग करते हुए देखते हैं जहां रनेरा आके कहती है कि वो ड्रेगन स्टोन जा रहे हैं जिसके बाद रनेरा लेनोर और उनके बच्चे ड्रेगन स्टोन चले जाते हैं और विजेरियस इस बात पे काफी दुकी होते हैं हम हेरन होल में हार्विन और उसके पिता लाइनल को भी देखते हैं जो वी बहां पोंचे होते हैं पर रात को वहां पे कोई आग लगा देता है जिसमें लोर्ड लाइनल और हार्विन स्ट्रोंग के साथ साथ के लोग जलकर खाक हो जाते हैं इस आग को लगाने के पीशे लेरिस का हाथ ही होता है जिसे वो उन डंजन्स के कैदियों की हेल्प से अंजाम देता है एलिशन्ड को जब इस बात का पता चलता है तो वो इस इंसिडेंट को सुनकर काफी होरिफाइड हो जाती है पर लेरिस इस बात से अन्बोदर्ड है कि उसने अपने पिता और भाई को मरवा दिया है और वो एलिशन से कहता है कि सही टाइम आने पर वो उसे इस बात का reward जरूर देगी और ऐसे ही इस हफते का ये episode खत्म हो जाता है जो एक और बहतरीन episode था I think House of the Dragon series Game of Thrones के level पे पहुँच चुकी है क्योंकि ये भी same excitement और content पेश कर रही है जो Game of Thrones को देखकर feel होता था So I am waiting for the next episode तो ये थी मेरी explanation guys उमीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी इसलिए इसे like and share जरूर कर देना और पिछले episode की playlist को भी एक बार जरूर चेक कर लेना मैं ऐसे ही movies and series reviews और superhero news के बारे में वीडियोस अपने चैनल पे डालता रहता हूं तो मुझे support करने के लिए प्लीज एक बार उस red button को क्लिक करके मेरी जैन को subscribe कर देना क्यूंकि ये बिल्कुल free होता है